नमस्कार दोस्तों, welcome to gk fast revision. इस वीडियो में हम बात करेंगे महत्वपूर्ण जीके के सवाल जो बहुत सारे compititiveexams पे बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले सवाल से। पहला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? International customs day celebrated on which day? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि 26 जनवरी। 26 जनवरी को हर साल मनाया जाता है इंटरनेशनल कस्टम्स डे। अब जनवरी महीने की बात आई है तो जनवरी महीने के ऑल इंपॉर्टेंट डेज को हम रिवाइज कर लेते हैं। 4 जनवरी को मनाया जाता है लुई ब्रेल दिवस। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस। महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत में लौटे थे। इसके उपलक्ष्य में हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, और यहाँ पर एक बात याद रखनी है, 14 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, यानी कि 10 जनवरी विश्व हिंदी दिवस, 14 सितंबर राष्ट्रीय हिंदी दिवस। 11 जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री स्मृति दिवस। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, national youth day, Swami Vivekananda ji के जन्म दिवस के अवसर पर। 15 जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस, इंडियन आर्मी डे। 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती, और यहाँ पर एक बात याद रखनी है, 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती के अवसर पर हर साल इस साल से मनाया जाएगा पराक्रम दिवस। ये भी आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखना है। 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस। 26 जनवरी को भारतीय गणतंत्र दिवस और इंटरनेशनल कस्टम्स डे। 28 जनवरी को लाला लाजपत राय जयंती और 30 जनवरी को शहीद दिवस। इस दिन महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि होती है। अगला सवाल देख लेते हैं, किस वंश ने दिल्ली सल्तनत पर सबसे कम समय तक शासन किया था? किस वंश ने दिल्ली सल्तनत पर सबसे कम समय तक शासन किया था? तो इसका सही उत्तर है खिलजी राजवंश, क्योंकि खिलजी राजवंश ने सिर्फ 30 सालों तक दिल्ली के राजवंश पर, दिल्ली के गद्दी पर शासन किया था। अब यहाँ पर इनकी टाइमलाइन हम देख लेते हैं। 1206 से 1290 के बीच में था गुलाम वंश, जिसका प्रथम शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। 1290 से 1320 में था खिलजी वंश, जिसका 30 साल का सिर्फ शासन था। 1320 से 1413 तक था तुगलक वंश। 1414 से 1451 तक सैयद वंश और 1451 से 1526 तक लोदी वंश। और 1526 में एक फेमस लड़ाई हुई थी जिसमें लोदी वंश की हार हुई थी। आपको ये बताना है कि किसने इसकी हा-, किसने इसको हराया था और इसने किस वंश की स्थापना की, यानी कि किस एम्पायर, कौन सा एम्पायर इसने खड़ा किया जिसने भारत पर बहुत सालों तक राज किया। अगला सवाल देख लेते हैं, विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण किसने दिया है? विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण किसमें दिया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चौथी अनुसूची। चौथी अनुसूची में ये विवरण दिया हुआ है। अब यहाँ पर हम अनुसूचियाँ और उसके विवरण भी देख लेते हैं। अनुसूची एक में है राज्यों तथा संघ शासित क्षेत्रों प्रदेशों की सूची।
अनुसूची दो में है वेतन का विवरण। अनुसूची तीन में है शपथ और वादे। अनुसूची चार में है राज्यसभा में सीटों का आवंटन, ये सवाल में पूछा हुआ है। अनुसूची पाँच में है अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित। अनुसूची छः में है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश में जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के प्रावधान। अनुसूची सात में है सूचियाँ, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। अनुसूची आठ में है भारत की आधिकारिक भाषाएँ। अनुसूची नौ है भूमि कार्यकाल, भूमि कर, रेलवे उद्योग से संबंधित कार्य और आदेश। और ये बात भी आपको याद रखनी है, उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन द्वारा अनुसूची नौ को जोड़ा गया था। ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। अनुसूची नौ को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया और किस साल जोड़ा गया। अनुसूची दस में दल बदल विरोधी कानून। अनुसूची ग्यारह है पंचायती राज के प्रावधान और अनुसूची बारह है नगर नियम, नगर निगम के प्रावधान। अगला सवाल है, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा न्यूटन का तीसरा नियम। न्यूटन के तीसरे नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है रॉकेट। न्यूटन का तीसरा नियम क्या है? यह है प्रत्येक क्रिया की सदैव बराबर एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। ये है न्यूटन का तीसरा नियम। अब पहला, दूसरा नियम और आर्किमिडीज का सिद्धांत भी हम देख लेते हैं जो कि ऑप्शन में है। प्रथम नियम नियम है प्रत्येक पिंड जब तक, प्रत्येक पिंड तब अपनी, तब तक अपनी विरामावस्था में अथवा सरल रेखा में एक समान गति अवस्था में रहता है जब तक कोई बाह्य बल उसे अन्यथा व्यवहार करने के लिए विवश नहीं करता। इसे जड़त्व का नियम भी कहते हैं। दूसरा नियम है किसी पिंड की संवेग परिवर्तन की दर लगाए गए बल के समानुपाती होती है। ये दूसरा नियम है। और तीसरा तो हमने पढ़ ही लिया है, प्रत्येक क्रिया की सदैव बराबर एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। और आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है? किसी तरल माध्यम में किसी वस्तु पर लगने वाला उत्प्लावन बल उस वस्तु द्वारा विस्थापित तरल के भार के ही बराबर होता है। अगला सवाल देख लेते हैं, पांचवा सवाल है, एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से किसे जाना जाता है? एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number three, vitamin C. Vitamin C का ही नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। अब यहाँ पर हम विटामिन के नाम भी जान लेते हैं। विटामिन ए को कहा जाता है retinol, vitamin B one thiamine, vitamin B two राइडो riboflavin, B three निकोटिमे nicotinamide, vitamin B five pantothenic acid, vitamin B six pyridoxine, vitamin B seven biotin, vitamin B eleven folic acid. और ये vitamin B twelve B twelve वाला भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। बी ट्वेल्व को कहा जाता है कोबालमिन। और सी को जो ऑप्शन में यहाँ पर ऊपर वाले सवाल में पूछा है एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी को कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, डी को कैल्सीफेरॉल, ई को टोकोफेरॉल और के को फिलोक्विनोन। अगला सवाल है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? आपको ये इसका सवाल, इस सवाल का उत्तर पता होगा, लेकिन आपके सामने अगर ऑप्शन इस प्रकार आए तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है। इसका सही उत्तर है 0.03 परसेंट। यहाँ पर हमने गैस और इसका प्रतिशत आयतन भी लिखा हुआ है। नाइट्रोजन होता है 78.09 प्रतिशत, ऑक्सीजन होता है 20.95, आर्गन होता है 0.93 और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 परसेंट। इसके साथ ही वीडियो को करते हैं समाप्त। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा लीजिए और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलिए। धन्यवाद दोस्तों।